प्लास्टिक प्लास्टिक का टेबल दा वहीं पे अबना हुआ टेबल पेले जाग को जाड़े अतना डाय रखा और जब मैंने ड्राइंग प्लास्टिक पढ़ आजाता था कि मैंने बहुत अच्छे चे एगा से ट्रेणि लिया था अइब शुल्ट्फ है जो माईनर और मेर्जर प्रोजेक्ट होता है वह भी मैंने बिल्डिंग स्ट्रक्शर में ह कीया था तो पूर हमेंग रेटिंग मेंने से हुख लिया था पहले सब्स की को बेच ही विशा म no में अचर हूं माईजरमेंट कीतना कि इंग मेजर्मेंट कना तो आट रींच को डीम का मैजरमेंट था मैं सााइट पर निकला 12-inch, साइट पे जो बीन का साइज निकला हो 12-inch, मैंने फुल एटिट्व अटिट्वीड में, इधर आ, सुप्रवाइजर को बुलाया, इधर आ, सुप्रवाइजर आया, मैं बोलाए ये 8-inch, ड्राइज पर दिया 8-inch, साइट में करता है तू 12-inch, टिक कर इसको, तो वो ना प्राता 8 इंचा रहे था, मैं ना प्राता 12 इंचा रहे था, så एम आपको बलाया, 12 इंचा रहे देख इसको ठीक से, अब लेबल नहीं था कि हम यूटूब में पुरी चीज़े सीख सके आज यूटूब अब लेबल है आज आपके लिए सिखाने के लिए तो मेरे जैसे जो गलतियां जो मुझे पांस साल लगे अपने करियर को ग्रोथ करने पे अच्छे लेवल पे एक PSU फर्म पहुंचने में मुझे पांस साल लगे और पांस साल बात मैंने PSU फर्म से रिजाइनिंग दिया स्रिप और स्रिप आप लोग को सिखाने के लिए कि जिस तरीके से मुझे टाइम लगा सीखने पे मुझे यह फिलवा यदि यह सारी चीज़े मुझे पहले दिन आजाता यदि मुझे जॉब करते वक्त ही सारी चीज़े में सीख लेता तो उस समय कहीं और होता और जब मैं उस अचीव लेबल पे पहुंचा जब उस इंडस्टी के एकदम टॉप्मस लेबल में पहुंचा तब यह समझा है नहीं आ रही है अकेले के लिए यह नहीं है यह नॉलेज में अपने साथ कह ही निए ले जा सकता इस नॉलेज को मुझे इस नॉलेज का मुझे था आता और यह लทंप अडरोवर वर्ट मोथ contest इंजिनयर पूर यह इलेञा रिलिए मांस्ट थो दो ग्रोडरा इक सक लेए मांस्ट घो वांस्ट वांस्त toico म से रंदाक्र मॉर मजिए इंड Tea 26 इं बावजूद भी आज भी इंजीनियर बेरोजगार हैं। क्यों पता इसका reason? क्योंकि engineering college एक 80 का अड़ा हो गया है। ऐसा क्या कारण है कि 4 साल के engineering के बाद भी इंजीनियर बेरोजगार है। कौन-कौन से reasons हैं जिसके कारण engineering college और corporate industry के बीज में इतना बड़ा gap है। जो Engineering College सिखाता है वो किसी भी Corporate Industry को चाहिए ही और जो Corporate Industry को चाहिए वो Engineering College के पास है ही नहीं तो ऐसा कैसे Engineering College के engineers corporate में जाके सही से fit हो सकते हैं ऐसा क्या होगा कि जिससे Engineering College से pass out होने के बाद just वो corporate ले fit हो जाए पूरी जो industry demand है पूरी जो corporate की demand है वो इस college से निकलने के बाद engineer के बाद अपने आप होना चाहिए इसलिए civil engineer training institute का अविस्कार हुआ इस दुनिया में कि जो इन दोनों के बीच की कड़ी को जोड़ते हैं क्या कर रहा है कि जो college में सिखाया जाता है उसे यह practically design करते हैं और जो इस industry को demand है वहाँ जाके fit करते हैं इससे सिब एक concept समझ सकते होगा कि जब आपको bike चलानी होती है जब आपको bike सिखना होता है तो diet आप bike खरित के सिखना चालू नहीं कर देते हैं पहले आप सिखते हो अपने friend के साथ अपने parent के साथ अपने किसी कलीक के साथ bike चलाना सिखते हो फिर जाके bike लेते हो फिर उस bike को operate करते हो सेम उसी तरीके से engineering job भी engineering career भी है आपने जन्म तो ले लिया है ऐसा engineer engineering college में पढ़के लेकिन अब time है सीखने का पहले आप सिखोगे सह सही तरीकी से आप वो सलाना आ जाएगा तभी तो आप सही तरीकी से जाके job करोगे लेकिन लोग क्या सोचते हैं आप पैदा हुए आप engineering college engineer बने और direct जाके job कर लो इस gap के कारण engineering college में सिखा हुआ engineer direct corporate में जाके career growth नहीं कर पाथ क्यों क्योंकि इस industry को क्या requirement है वो कभी college वाल आपको जाना है दिल्ली घुमने के लिए लेकिन आप पूछ किस से रहो जो कभी दिल्ली गया ही नहीं यदि आपको कभी भी किसी भी दुनिया घुमने जाना है किसी भी location में travel करने जाना है तो आप उस person से contact करते हो जो उस area से travel करके आ चुका है जो successfully उस travel को achieve किया है उस person से पुछते हो वो person होता है यह civil engineer training institute किसना आप बताता हूं कि जब मैं job कर रहा था उस समय हमें करीब करीब महीने तक सौ से ज्यादा इंजिनियर का interview लिया interview पर यह पता चला कि लोगों के पास skill नहीं है जिस तरीके से जिसी speed से मैं आगे बढ़ा जिसी speed से हमारे trainers आगे है वो नई होने के पीछे का सबसे बड़ा reason है यह बड़ा gap जो college और industry के बीच में बहुत सारे इंजिनियर fraud job consultancy के चक्कर में फच जाते हैं उन्हें registration amount 500 रुपे 1000 रुपे 1500 रुपे इस type registration amount pay करते हैं और उनके द्वारा कहा जाता है तो तो foreign जा सकता है तो दिल्ली जा सकता ह उंबे में job कर सकता है इतनी बड़ी बड़ी industry है तो यहां कहां गाउं में बैटी है अपना career खराब कर रहा है और वो one time registration fees को charge करते हैं और कहते हैं कि जब जाब लगेगा तो यह fees return हो जाएगा processing fees security amount तीन महीने के लिए चाय साइवने में return हो जाएगा इस type का fraud करके आपको जहां सा देखें वो आपसे जäब से पैसा दो निकाल लेते हैं लेकिन engineer फिर क्या गलती करता है वो फिर ये गलती करता है कि वो interview के भरूसे उनके interview के भरूसे वो अराम सो बैट रता है कि यार वो तो job लगवा देगा लेकिन क्या यह possible है क्या यह possible है कि आपको आएगा करेगा तब तक experience कैसे आएगा तो भाई साब जब आपको सीखना है तो क्या आप चम चमाती हुई new car चला के सिखोगी क्या क्या आप अपनी brand new car में driving skill चेक करोगे कि मुझे चलाना है तो मैं नया car खरीदूंगा फिर चलाँगा नहीं यार driving सिखने के लिए हम अपने parents से घर पे गार है तो या अपने friends से या फिर हम driving school में जाके पहले car सिखते हैं फिर हम अपनी car purchase करते हैं या जो हमारे पास car है उसको हम चलाते हैं तब तक हम free hand उस car को नहीं चलाते जब तक हमें पूरी की पूरी उसको चलाने के skill ना जा से मुझी तरीके से job है जो इस industry में demand है वो demand है skilled engineer और अब तो कुरोना के बाद अब और ज़्यादा competition बढ़ गया है क्योंकि companies अब जादे engineers को hire नहीं करेगी क्योंकि आने वाले 4-5 साल तक industry मंदी में ही रहेगा क्योंकि labor घर जा चुके है अब उनको वापस लाना और फिर से fund raise करना government के पास फिर से funding आना ये समय लगेगा और इस समय पे आप अपना career खराब मत कीजिए और ब लेकि तो आपकी salary से 50% 60% first month की salary हो लेंगे ये consistency एक तरीकी से से भी हो सकती है क्यों भई कुछ ने कुछ तो charge करेगा ही लेकिन job लगने के बात charge करेगा ये मैं इस तरीके सा आपको समझाता हूँ कि यदि आप एक मीने घर पे बैठ गये तो पैसा तो मिलेगा निए घर में लेकिन आपने एक मेना job कर लिया तो अगले मेने से ये definitely आपको पैसा मिलना चालो जाएगा कुछ companies half salary लेती है कुछ company 70% लेती है कुछ company 80% लेती है जो job consultancy है उस consultancy आप भरूसा कर सकते हो लेकिन interview में जाने से पहले technical skill अजमाल हो यार पूरा का पूरा technical skill समझे लो क्या है technical skill आप क्योंकि क्रिकेट खिलने जा रहे हो और आपको बैटिंग नहीं आती बस बैटिंग मिल जागा तो खेल लूँगा खेल के देखें के बैटिंग कैसे होता है जब आप बैट पकड़ोगे ball आ गया बोल्ड हो गया तो दुबारा जान तो नहीं मिलने माला इसलिए हर math से पहले net practice जरूरी है जा कि आप पहले net practice कर अच्छे से पूरी technical skill अच्छे से सीख लो आप और इसे में मैं आपको समझाता हूँ यदि आपको बैटिंग और बॉलिंग नहीं आती तो आप पूरी match में से fielding करते रह जाते हो और बहुस तरह ऐसे player हैं तो सारे से fielding करते रह ज company आपके emotional touch आपके familiar touch आपके financial touch से matter नहीं करता मतलब कि यदि आपके पास technical skill डवलब नहीं है यदि आपका technical skill weak है तो आप अपने career पे zero growth करते हैं zero growth ऐसे बहुत सारे इंजिनियर इस इंडस्ट्री पे इंके पास 15 साल का experience है लेकिन salary 30,000 रुपे 25,000 रुपे 25,000 रुपे 20 साल क experience होने के बाद क्यों technical skill में कभी कामी नहीं कि हमिसार labor समाला होने जीवन बर labor समाल के आगे कैसे बढ़ोगे यार project manager तक general manager तक vice president तक CEO तक पहुचना है तो आपको technical skill, leadership quality, project management skill, project scheduling skill, billing skill, documentary skill, tendering skill, ये सारे चीज़ आपको सीखनी पड़ेगे तब तो आप जागे काम करोगे कुछ लोगों का ये कहना होता है कि साम जाव करके शेख लेंगे बहुत अच्छी सोचे वह जाब करके सीख लेंगे लेकिन जाब में क्या सीखोगे जो काम भो रहा है लेकिन आपके project में एक project को कृष्यक को कतम होने में जाके लगता है तो ऐख साल, दो साल, तीन साल, चार कम से कम क्योंकि इनिशियल स्टेज में सेलरी ग्रोथ बहुत जादा होता है यदि आपके टेक्निकल इसकी रच्छा होता हो आप 12000-1050000 से करियरी स्टाट करो और रैपिट फायर ग्रोथ करो डबल ग्रोथ करो त्रिपल ग्रोथ करो क्योंकि स्टार्टिंग पे सेलरी बढ़ लाग डेड़ लाग रुपे सेलरी पहुचने के बाद ग्रोथ रेट कम हो जाता है उसके बाद 20% 35% 30% ही सेलरी ग्रोथ होता है लेकिन करियर के स्टार्टिंग पे जब आपकी सेलरी 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 होता है तो हर साल आप डबल ग्रोथ हर सकते हो मैं अपनी फर्स डे की स आप पे तो सोच तो यही था कि बड़ा सा ओफिस होगा सांदार केवीनों का जाकर ब्रीप केस रहूंगा और काम स्टार्ट करूंगा लेकिन दोस्तों वो स्रब एक स्रिप सपना ही था गया तो एक जोपनी मिला टीन सैट वाला एक चेर था प्लास्टिक का टेबल था वही सांदार जगास मैंने किया दा जो माइनरें मेजर प्रोजेक्ट होता है वह भी मैंने बिल्डिंग इंस्ट्रक्टर में ही किया था तो फूरा में को ड्राइंग उठाया ड्राइंग पर लिए देखा कि हम मैजर्मेंट कितना है बीम का और बीम की आफिक गास्टिंग हो तो तो को बलाए 12 वाह से भूम को बढ़ाया किस टेप की सामने मेरे पास प्लास्टिक वालेटी का थे Schön और वो ब्लेक टेप को पकड़ते हैं तो यह यह कैपसीटी था मेरा फॉस्ट डे कि मैं को टेप पकड़ने नहीं आता था ड्राइंग रीडिंग मैं ने सीख लिया था लेकिन टेप पकड़ने नहीं आता क्यों कि लैक आप प्रैक्टिस उस समय के मैं बात कर रहा हूं 2013 में आ और पांच साल बाद मैंने एक PSU फर्म से रिजाइनिंग दिया स्रिप और स्रिप आप लोगों को सिखाने के लिए कि जिस तरीके से मुझे टाइम लगा सीखने पे मुझे यह फिलवा यदि यह सारी चीज मुझे पहले दिन आ जाता यदि मुझे जॉब करते वक्त यह सार इस नॉलेज के मुझे स्प्रैड करना है आल ओर आल ओर इंडिया आल वर्ड वर्ट देट इट इन इंजिनियर वोह रियली वांस तू ग्रोग दियर कोर्परेट इस के वह वह उन्स तू आर्न मौर मनी दैट ही रियली डिजर्व वह लाइफ इस्टायल वह जीने का तरीका आपको यह वीडियो कैसा लगा और किस तरीके का वीडियो आप और